आप देख रहे हैं Alpha Defense, Alpha Defense Hindi में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे su75 के बारे में, यानी कि सुखोई कॉर्पोरेशन की तरफ से बनाए जाने वाले single engine stealth fighter jet के बारे में। कल द इंडियन एक्सप्रेस की तरफ से एक आर्टिकल किया गया था और इस आर्टिकल में कहा गया था कि आने वाले दिसंबर में रशिया की तरफ से ये फाइटर जेट भारत को ऑफिशियली ऑफर किया जाएगा। और इस चीज़ को लेकर कई लोगों की तरफ से कहा जा रहा है कि भारत के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। आइए आज के इस वीडियो में एनालाइज करते हैं इस ऑफर को और समझने की कोशिश करते हैं कि क्यों ये फाइटर जेट भारत के लिए बनाया नहीं गया है। यहाँ पर मैं सबसे पहले खुद को करेक्ट करता हूँ, अभी तक ये फाइटर जेट बनाया नहीं गया है, ये केवल एक प्लान है और आने वाले समय में इस फाइटर जेट को लेकर काम शुरू किया जाएगा। देखिए, जब भी बात की जाती है रशियन फाइटर जेट्स की, तो शुरुआती दौर में इनके डेवलपमेंट को लेकर रशिया की तरफ से खुद से इन्वेस्टमेंट किया जाता था, लेकिन जब से रशियन इकोनॉमी की हालत खराब हुई है तब से रशिया की तरफ से डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं किया जाता है। उनकी तरफ से कोशिश की जाती है एक पार्टनर को आइडेंटिफाई करने की, और जब एक पार्टनर आइडेंटिफाई हो जाता है तो उसकी मदद से इन प्रोजेक्ट्स को फंड किया जाता है। उसके बाद जब ये प्रोजेक्ट पूरी तरीके से बनकर तैयार हो जाता है तब रशिया की तरफ से इस प्रोजेक्ट के तहत बने हुए हार्डवेयर को इस पार्टनर को प्रॉफिट के साथ में बेच दिया जाता है। पार्टनर के पास में इन हार्डवेयर्स को एक्सपोर्ट करने का लाइसेंस नहीं होता है और ये लाइसेंस केवल रशिया के पास में एक्सक्लूसिवली होता है, और इसी चीज़ का प्रयोग करते हुए रशिया बाद में इन हार्डवेयर्स को एक्सपोर्ट करता है और प्रॉफिट कमाता है। ये स्टोरी काफ़ी हद तक सुनी सुनाई लग रही होगी। जी हाँ, क्योंकि आपके साथ में ये पहले भी हो चुका है और अगर Bharat S U seventy five programme के साथ में जाता है तो ये आपके साथ दोबारा होगा। मार्च 2021 में जब रशिया की तरफ से इस फाइटर जेट को अनवील किया गया था तो उनके ट्रेलर में भारतीय पायलट को दिखाया गया था, जिससे आप समझ सकते हैं कि रशिया की तरफ से 100% ये फाइटर जेट भारत को ऑफर किया जाएगा। द इंडियन एक्सप्रेस की तरफ से जो रिपोर्ट दी गई है उसमें कहा गया है कि ये फाइटर जेट भारत को दिसंबर के आसपास ऑफर किया जाएगा, लेकिन चांसेस हैं कि व्लादिमीर पुतिन जब इंडिया आएंगे तो उनकी विजिट के दौरान ये su75 programme को लेकर को डेवलपमेंट का ऑफर भारत को जरूर दिया जाएगा। वैसे रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को अब तक भारत आ जाना चाहिए था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते जो सिचुएशन क्रिएट हुई है उसके कारण उनकी विजिट पोस्टपोन हुई है। और जिस तरीके की सिचुएशन इस समय पूरे विश्व में चल रही है उसके हिसाब से उनकी ये विजिट ईयर एंड तक ही होगी, और शायद इसी वजह से द इंडियन एक्सप्रेस की तरफ से कहा गया है कि बाई ईयर एंड ये फाइटर जेट भारत को ऑफर किया जाएगा। वैसे थियोरेटिकली su75 एक काफ़ी डिसेंट फाइटर जेट कॉन्सेप्ट है, और अगर भारत का खुद का single engine fighter jet programme या fifth generation fighter jet programme नहीं होता तो ये su75 programme Bharat के लिए काफ़ी डिसेंट प्रोग्राम हो सकता था। और जिस तरीके से भारत इस समय देश में सु थर्टी एम के आई बना रहे हैं, जहां पर भारत के पास में ना ही टेक्नोलॉजी के ऊपर कंट्रोल है और ना ही इसको एक्सपोर्ट करने का ऑप्शन, कुछ इसी तरीके की सिचुएशन su75 के साथ में भारत में हो सकती थी। रशिया की तरफ से भारत को एक जॉइंट डेवलपमेंट का ऑफर दिया जा सकता था और भारत रशिया के इस प्रोग्राम को जॉइंट डेवलपमेंट के नाम पर फंड करता और बाद में रशिया से ये फाइटर जेट खरीदता।
लेकिन अगर करंट कॉन्टेक्स्ट में इस फाइटर जेट को देखा जाए तो जिस तरीके की टेक्नोलॉजी इस समय भारत में अवेलेबल है या कहें आने वाले समय में तेजस मार्क टू और AMCA के साथ में आएगी, उसका प्रयोग करते हुए भारतीय वायुसेना su75 जैसे फाइटर जेट को काफ़ी आसानी से बनवा पाएगी। इसके अलावा अगर भारतीय वायुसेना किसी प्रोजेक्ट को डेवलप करने के पैसे देने के लिए तैयार है तो वेस्टर्न कंट्रीज के साथ में मिलकर और भी बेहतर प्लेटफॉर्म्स भारत में बनाए जा सकेंगे। रशियन फाइटर जेट्स की जो सबसे बड़ी परेशानी है वो है इनके इंजन्स, और अगर भारतीय वायुसेना एक नए प्रोजेक्ट को फंड करने के लिए तैयार है तो भारत टेम्पेस्ट या फ्रांस और जर्मनी का जॉइंट प्रोजेक्ट FCAS जैसे प्रोजेक्ट्स को ज्वाइन कर सकता है, और वहां से जो टेक्नोलॉजी भारत को मिलेगी वो su75 से कहीं ज़्यादा बेहतर होगी। वैसे जैसे कि हम लोगों ने आपको पहले बताया था कि रशिया की तरफ से इस फाइटर जेट को लेकर भारत को एक पोटेंशियल कस्टमर माना जा रहा है, और इसी वजह से रशिया की तरफ से हर तरीके की कोशिश की जाएगी भारत को इस प्रोजेक्ट में घसीटने की, और इसी वजह से आप सभी लोगों को तैयारी कर लेनी चाहिए क्योंकि आने वाले समय में su75 को लेकर भारत में बहुत सारे अलग-अलग मीडियाज़ में अलग-अलग तरीके के आर्टिकल्स आने वाले हैं, और आप सभी को ये चीज़ बताई जाएगी कि क्यों तेजस प्रोग्राम बिल्कुल ख़राब प्रोजेक्ट है और एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तो बिल्कुल सेंस बनाता ही नहीं है। लेकिन जहाँ-जहाँ इस तरीके के आर्टिकल्स आएंगे वहाँ-वहाँ आपको Alpha Defense की तरफ से इस तरीके के आर्टिकल्स को फ्लैग करते हुए वीडियोस मिलेंगे और हम लोग इन ब्लफ्स को कॉल ऑफ करते रहेंगे। इसी के साथ आज के इस वीडियो में रखते हैं केवल इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए Alpha Defense. जय हिंद।